पूरे देश में कोरोना वायरस का खौफ फैला हुआ है। साथ ही देश की जो सबसे बड़ी खुशी थी वह थी जम्मू कश्मीर का हमारे देश के साथ जुड़ जाना, यानी कि एक केंद्र शासित प्रदेश जो हमारे देश में है और अब वहां भी लॉकडाउन को लोग बहुत अच्छे से मान रहे हैं और निभा रहे हैं। जम्मू की एक जननी सुनीता करालिया ने बताया कि कोरोना की जंग लड़ रहे हैं, सभी देशवासियों को आश्वासन दिया और साथ ही उन्हें संक्रमण से बचने की भी हिदायत दी। साथ ही उन लोगों को फटकार लगाए जो इसका पालन नहीं कर रहे। देश की सुरक्षा आपके हाथ में है, सुरक्षित रहे, सावधान रहे। KNN NEWS से भारती व्यास की रिपोर्ट।
हेलो जी, सत श्री अकाल। मैं सुनीता खरालिया जम्मू कश्मीर से। हमारी सरकार ने हमसे एक बात कही थी, जब 21 दिन का लॉकडाउन होने जा रहा था तो मोदी जी ने कहा था कि 21 दिन हमारा भारत बंद होने जा रहा है, तो आप कृपया करके अपने अपने घरों में ही रहें और घर के बाहर ना निकलें। लॉकडाउन यानी कि ताला बंद, तो ताला बंद करके आपने अपने अपने घरों में रहना है। आपको टाइम टू टाइम हर एक चीज़ मिल जाएगी, आपको होम डिलीवरी मिल जाएगी, सब्ज़ी, मेडिकल सारी शॉप्स खुली रहेंगी। बट ये सारी बातें कुछ लोगों ने मानी है, बट कुछ लोगों ने नहीं मानी है। जिन लोगों ने नहीं मानी है ना, वो लोग खुद को तो डाल ही रहे हैं, उसके साथ साथ हम सबको भी खतरे में डाल रहे हैं। जैसे ही पुलिस दिखती है तो घर के अंदर छुप जाते हैं, पुलिस चली जाती है तो अपने अपनी गलियों में निकल के क्रिकेट खेलने लगते हैं। अरे कम से कम अपने बारे में तो नहीं, कम से कम हॉस्पिटल स्टाफ के बारे में सोचो, जो अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को छोड़कर आपका इलाज करने के लिए हॉस्पिटल में आ रहे हैं। वो सफाई कर्मचारी अपने घर की सफाई नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपके बेड की, अपने आपके सामान की, आपके हॉस्पिटल की हर चीज़ की सफाई कर रहे हैं, सैनिटाइज कर रहे हैं, ताकि आप स्वच्छ रहें, आप स्वस्थ रहें। बट आप इस चीज़ को नहीं समझ रहे हैं। आप पुलिस को देखो, पुलिस कितनी अपनी ड्यूटी निभा रही है, दिन रात अपने बच्चों को ना देख के, अपनी फैमिली को ना देख के वो सो नहीं रहे हैं और आपकी पहरेदारी में लगे हुए हैं ताकि आप लोग सुरक्षित रहें। अरे कम से कम आप ये अगर हरकतें ना करो ना, आप लोग घर से बाहर ना निकलो तो वो भी अपने बाल बच्चों के साथ घर में जाकर आराम से सोएं। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखो, घर में रहो, अपने बच्चों के साथ रहो। आपको बच्चों के साथ, फैमिली के साथ रहने को बोला गया है, आपको कोई वनवास नहीं दिया है कि आप अलग अलग जाके जंगलों में रहो। कम से कम ये सोचो कि आपको आपको घर में रहने के लिए बोला गया है, वो अपने आप को खतरे में डाल रहे हैं और आपको सुरक्षित रख रहे हैं। आपने अपने घरों में बोला है रहने के लिए, तो आप वहाँ तो रहो, आपको हर चीज़ मिल रही है, दुकानें खुल रही हैं टाइम टू टाइम, हर चीज़ मिल रही है, किसी चीज़ का अकाल नहीं पड़ा हुआ है। सिर्फ भारत बंद किया गया है ताकि ये कोरोना वायरस फैले ना। तो इस चीज़ को सोचते हुए आप अपने घरों में रहो और ऑनलाइन स्टडी कर दी है शुरू आज से बच्चों की स्कूल्स में, तो वो ऑनलाइन मैसेज आपको भेज रहे हैं, ऑनलाइन लेसन्स पढ़ा के भेज रहे हैं। आप बच्चों को पढ़ाओ, बच्चों के साथ अपने आप को भी बिजी रखो और अपनी फैमिली का ध्यान रखो और इस लड़ाई में पूरे भारत का साथ दो, पूरे देश का साथ दो और अपने आप को बचाओ, हम सबको बचाओ। Thank you so much.